Hello friends, आज की हम इस वीडियो में पढ़ेंगे CompTIA का एन प्लस networking कोर्स। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is network and types of network. तो चलिए शुरू करते हैं। देखो network क्या होता है। Network सिंपली जब हम किसी दो या दो से ज़्यादा डिवाइस को आपस में कनेक्ट करते हैं किसी पर्पस से। अब वो पर्पस कैसे हो सकता है हमारा, या तो हमारा डेटा ट्रांसफ़र का पर्पस हो सकता है या तो हमारा कम्युनिकेशन का पर्पस हो सकता है। तो वो कहलाता है हमारा सिंपली एक network, ठीक है। अब वो चाहे आप डिवाइसेस को वायर्ड बेस पे कनेक्ट करो या फिर वायरलेस बेस पे, ओके। तो इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। It is a collection of two or more devices which is connected to each other via wire or wireless for some purpose like data transfer or communication. Okay friends, clear है? अब कितने types के network होते हैं हमारे? PAN, LAN, CAN, MAN, WAN, SAN. PAN की फुल फॉर्म है हमारी personal area network, local area network, campus area network, metropolitan area network, wide area network and storage area network. तो चलिए एक एक करके इनके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। तो देखिए पैन क्या होता है। पैन network हमारा पर्सनल एरिया network वो कहलाता है जो कि किसी शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए बनाओ, मींस शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बनाओ, लेस रिलायबिलिटी के साथ बनाओ और शॉर्ट डिस्टेंस के लिए बनाओ। फॉर एग्जांपल, जब हम अपना मोबाइल का हॉटस्पॉट या फिर ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं तो उसकी रेंज मैक्स टू मैक्स 10 मीटर तक रहती है, मींस आपके एक रूम तक, जो network विद इन अ रूम बनाओ, ठीक है। और ऐसा तो नहीं होता आप ब्लूटूथ हमेशा के लिए ऑन रखते हो या फिर हॉटस्पॉट अपने मोबाइल का हमेशा के लिए ऑन रखते हो, वो शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए ऑन होता है। और कभी-कभी आपने नोटिस किया होगा फ्लक्चुएट भी करते हैं network, मतलब लेस रिलायबिलिटी के साथ बनता है, तो वो कहलाता है हमारा PAN, personal area network. Okay, it is a network which create within 10 meter for short time period with less reliability. For example, mobile hotspot, mobile hotspot, Bluetooth connection. Local area network, it is a network which connect two or more room, floor or a network which make connection within a building. Local area network वो कहलाता है जो कि दो अलग-अलग रूम को जोड़ता हो, मीन्स दो अलग-अलग रूम तक की दूरी या फिर दो फ्लोर तक की दूरी या फिर पूरी एक बिल्डिंग में जो कनेक्शन बनाता हो वो हमारा कहलाता है local area network. For example our CCTV cameras, सबसे अच्छा एग्जांपल है इसका। सीसीटीवी कैमरा हमारी पूरी बिल्डिंग में लगे रहते हैं, और उसका network सिर्फ और सिर्फ एक बिल्डिंग तक रहता है, मींस वो कवर कर रहे होते हैं बस एक बिल्डिंग को। ऐसे नहीं कह रहा कि मैं सीसीटीवी कैमरा बाहर से भी एक्सेस किए जा सकते हैं वाया इंटरनेट, वो नहीं कह रहा मैं, मैं कह रहा हूँ सीसीटीवी कैमरा का network, जो कैमरास का network होता है आपस में, वो एक बिल्डिंग तक ही होता है आपका, ठीक है। The maximum range of LAN network is one kilometre है। LAN की वन किलोमीटर आपकी मैक्सिमम रेंज होती है, ओके। नेक्स्ट है CAN, campus area network. It is a type of network which connect two or more different building to each other like school, hospital, hostel, college etcetera. तो कैन network है हमारे टू, दो अलग-अलग बिल्डिंग या फिर दो से ज़्यादा अलग-अलग बिल्डिंग जब हम कनेक्ट करते हैं तो वो हमारा कहलाता है कैन network. फॉर एग्जांपल हमारे स्कूल्स हो गए, कॉलेजेस हो गए, कॉलेजेस की अलग-अलग ब्रांचेस होती है, हमारे हॉस्पिटल हो गए, लाइक हमारे एम्स हॉस्पिटल हो गया, इतना बड़ा हॉस्पिटल है, अब रिक्शा से ट्रैवल करना पड़ता है एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग में भी जाने के लिए, तो वो हमारा हो गया कैन. और इसकी मैक्सिमम रेंज होती है हमारी पाँच किलोमीटर, ओके। नेक्स्ट पढ़ते हैं MAN, metropolitan area network. It is a network which connect two or more different geographical area within a city. For example our Delhi metro. देखो मेट्रोपॉलिटन एरिया network क्या होता है हमारा, ऐसा network जो कि अलग-अलग ज्योग्राफिकल एरिया को कनेक्ट कर रहा हो एक सिटी के अंदर। फॉर एग्जांपल सर्विस सेंटर हो गए हमारे, आउटलेट हो गए, जैसे कि आप किसी सर्विस सेंटर पे सर्विस लेने जाते हैं तो वो कहते हैं कि हमारा सर्विस सेंटर उस अनदर लोकेशन पे भी है, आगे की सर्विस आप वहाँ से भी ले सकते हैं, तो वो हमारा कहलाता है मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया network. और इसका सबसे अच्छा एग्जांपल दिल्ली मेट्रो भी है, जैसे कि दिल्ली मेट्रो गाज़ियाबाद, फरीदाबाद, गुड़गांव, नोएडा, बहादुरगढ़, बल्लभगढ़, ये सब कनेक्ट करती है, जो कि अलग-अलग ज्योग्राफिकल एरिया पे है, पाँच किलोमीटर से ज़्यादा जिनकी रेंज है, वो कहलाते हैं हमारे मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया network. अब बात करते हैं वैन की, wide area network. It is a network which connect state to state, country to country and all over the world. For example our internet. देखो वाइड एरिया network हमारा सबसे बड़ा network कहलाता है, जिसके अंदर हमारे सारे के सारे network आ जाते हैं, जितने भी मैन, कैन, पैन, LAN हमने पढ़े वो सारे के सारे network इसी में आ जाते हैं वैन में, ठीक है। इसमें क्या होता है, जब हम दो अलग-अलग स्टेट की कम्युनिकेशन की बात करें, दो अलग-अलग कंट्री की बात करें या फिर all over the world communication की बात करते हैं, तो हमारा कहलाता है वैन, वाइड एरिया network. इसकी रेंज अभी डिफाइन नहीं है क्योंकि ये easily country to country connect हो सकता है, means all over the world, okay. और इसी में हमारा चलता है इंटरनेट। फॉर एग्जांपल आप अपने घर में बैठे बैठे दूसरे कंट्री की वीडियो देख सकते हैं, यूट्यूब वीडियो एंजॉय करते हैं आप, ओके।
तो वो हमारा कहलाता है वैन, वाइड एरिया network. अब लास्ट network हमारा सैन, स्टोरेज एरिया network. इसको नैस भी बोलते हैं, network अटैच स्टोरेज। इसमें क्या होता है, जब हम किसी network में एक स्टोरेज स्टोरेज डिवाइस कनेक्ट कर देते हैं और उस स्टोरेज डिवाइस का स्टोरेज कंप्लीट networking वाले डिवाइस एक्सेस करते हैं, मींस कंप्लीट network और network में जितने भी कनेक्टेड डिवाइस है वो सब एक्सेस करते हैं उस स्टोरेज को, तो वो हमारा कहलाता है सैन। अब ज़रूरी नहीं है कि वो network के अंदर वाले डिवाइस ही एक्सेस कर सकते हैं, network के बाहर जितने भी डिवाइस है वो भी एक्सेस कर सकते हैं। For example our Google Drive, Microsoft OneDrive, iCloud, जितनी भी आपकी क्लाउड सर्विस चल रही है स्टोरेज पर्पज़ के लिए वो सारी आती है सैन में। It is a network of multiple storage device which is accessed by any server client which is present inside और outside the network. Means ये एक स्टोरेज डिवाइस वाला network होता है जिसमें client server रिलेशनशिप के द्वारा भी एक्सेस किया जा सकता है और peer to peer के द्वारा भी, ठीक है। ये client server and peer to peer हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ओके गाइस, जो कि हमारा अपने network में भी एक्सेस हो सकता है स्टोरेज और आउटसाइड द network भी। ओके, इसके सबसे अच्छा एग्जांपल है हमारे गूगल ड्राइव, जो कि हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम client server relationship and peer to peer network. Hopefully आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी और मज़ेदार वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। Thank you guys.